मुतरम जगत गुरू संकराजार जी से गुजारिश है कि वो अपने तस्पुराद पेश करें ओम नमाशिवाय ओम नमाशिवाय ओम नमाशिवाय ओम नमाशिवाय इस महान काईकरम के आयो जगन आगन तुक अतिथी गन एवं धर्म प्रेमी सज्जनों भगवान की जब कृपा होती है तो कभी धर्म की सच्चाई को जानने का आउसर मिलता है मुसल्मानों के बीच में लगातार कई वर्सों से हम जा रहे हैं और भारत वर्स में एक नई प्रथा का प्रारम भकिया मैने की जब जगत गुरू संकरा चार्जबी मुसल्मानों के बीच में जाकर के उनके प्रेम को समझ सके और इसलाम की सच्चाई को जान करके इसलाम को सारी दुनिया में एक इंसानियत का सबसे बड़ा पाच सिखाने वाला धर्म मानने के लिए लोगों को समझावे जब लोग इसलाम को बेदर्ब, मुसल्मान को बेदर्ब, तलवार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं तो अगर शायद धर्ती में कोई दुखी होता होगा तो सबसे जादा दुख मुझ को होता है ये न सच्चाई है और न कभी ये सच्चाई हो सकती है जिस इसलाम ने पहला कल्मा ही कुरान सरीप का बताता है कि नहीं है इवादत के काबिल सिवाए परमात्मा के और कोई ला इल्लाह इल्लाह मुहम्म्मद रसूल अल्लाह भलाया आप बताईए बेदों का रस बेदों का रस निचोड करके मुहम्मद साहब ने परमात्मा की अबादत करके परमात्मा के पैगाम को एक ही कल्मे में दे दिया इससे बड़ा ग्रंथ दुनिया में और क्या हो सकता है अगर कुरान के पहले कल में कोई पढ़कर के हिंदु अपने धर्म का पालन करना चाहे तो उससे बड़ा धर्मात्मा शायद कोई नहीं होगा कुरान को हमने गहराईयों में जाकर के तो नहीं अन्वो किया लेकिन कुरान के मानने वालों के हिर्दे की गहराईयों में जाके देखा कि अगर इसलाम को पुरी दुनिया अगर सरीकार कर ले तो इसमें कोई भुराई नहीं है इसलाम परमात्मा के द्वारा बताया गया सिध्धानत है इसलाम किसी बेक्टी का अपना नियम नहीं है अपना सिध्धानत नहीं है कुछ लोग भे भाव पैदा करने के लिए इस धर्ती पर मुसल्मानों को बेदर्द कह देते हैं इसलाम को बुरा कह देते हैं मैं कहता हूँ उनसे बुरा इस दुनिया में कोई नहीं है वो सैतान के बच्चे हैं खुदा के बच्चे नहीं है क्योंकि जहां तक मेरी अपनी पहुंच है हमने बेदों को पढ़ा पुरान को पढ़ा सास्प्रों को हिंदू धर्मकरंतों को पढ़ा उसके बाद में मुसल्मानों के बीच में जाना शूरू किया हमने मुसल्मानों से हाथ मिलाया तो हमारा बिरोस किया गया ये अंदा खाने वालों से हाथ मिलाते हैं संकरा चार्ज कैसे हैं अरे हमने कहा कि तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा है वो पांच बार इबादत कर लेते हैं खुदा की तुम घास खाते हो और एक बार भी इस बात नहीं करते हो तो तुम से बड़ा अधर्मी दुनिया में कौन है तुम अपने अधर्म को देखो किसी के पवित्रता के सिध्धान्तों का बिरोष करना पहला अधर्म है आप क्या खाते हैं? कैसे रहते हैं? अगर हमें आप दुखी नहीं करते हैं तो आप से बड़ा इनसान दुनिया में कोई नहीं है हम घास खाएं और आपके दिल को चोट पहुँचा हुएं तो हमसे बड़ा अधर्मी कोई नहीं है दुनिया में कहने का अताथ पर जिस सर्फ एक है कि मैंने यह अन्भू किया है कि यह एक बात जो मैंने देखा है आप लोगों से जो प्रेम मुझे मिलता है लोग कुछते हैं कि आप मसल्मानों में क्यों जाते हो? आप तो संकराचार जो हमने का कि भाई मुसल्मानों से पूछो कि हमसे इतना प्रेम क्यों करते हैं वो? हमसे जो प्रेम करेगा हम तो जाएंगे का फिर क्या हम प्रेम नहीं करते क्या हमने का कि हम तो तुम्हारी बीच में पैदा हुए और तुम मुसल्मानों से प्रेम नहीं करते इसलिए हम तुम से प्रेम नहीं करते मैं आप लोगों के बीच में आकर के एक बात बताता हूँ कुछ समय से हिंदू धर्म के नाम पर कुछ संस्थाएं हिंदू मुसल्मानों में भेद पैदा करने के लिए कुछ ऐसा कार्ज किया जिसके उले से आम हिंदू सिदा सादा हिंदू विचारा जानी नहीं पाता है इसलाम क्या है और सनातन धर्म क्या है सनातन धर्म और इसलाम में कोई भेज नहीं है और हिंदू धर्म तो कोई धर्म ही नहीं है सनातन धर्म धर्म है और शायद जो संस्कित का सनातन सब्द है अगर किसी भासा में उसको इसलाम कहा जाए तो कोई बुरी बात नहीं है इसलाम और सनातन में कोई भेद नहीं है क्योंकि परमात्मा एक है, परमात्मा सब का है ये संदेष रिशियो मुनियों ने दिया और यही संदेश परमात्मा का भेजा हुआ संदेश सयम हमारे मुहम्मद साहब ने इस पैगाम को दिया तो हम भेद भाव क्यों करें यहाँ पर भारत का मुसल्मान एक बात बिलकुल मैं अस्वश्च बता रहा हूँ आग से अगर भारत का मुसल्मान सो गया तो भारत सो जाएगा इसलिए भारत को जगाना है तो मुसल्मानों को जागते रहना पड़ेगा भारत जाग जाएगा पूरी दुनिया जाग जाएगी यह भी मैं जानता हूँ कि भारत के सच्चे हिंदूओं को जो सच्चे सनातन धर्मी है उनको मुसल्मानों से प्रेम चाहिए उनको मुसल्मानों से भेद नहीं चाहिए अगर कोई अच्छा हिंदू है सच्चा हिंदू अपने कहता है तो पहले तो सनातन धर्म को मानता हो अगर हिंदू की परिभाशा सनातन धर्म से हट करके कोई परिभाशा है तो ऐसे हिंदू धर्म को मैं तिलांजली देता हूँ हिंदू धर्म कुछ नहीं ये पिर हिंदू धर्म वही है जो बेज को माने, पुरान को माने और सनातन को माने सनातन धर्म धर्म है और उस धर्म को न मानगे अपनी एक लिए नहीं ब्युसा चलाना शुरू कर दे इसका मतलब यह है और नाम भगवान का ले एक बात और बता देता हूँ भगवान कोई आदमी की तरह नहीं है कि रोज रोज नियम बदलेगा रोज रोज नियम बदलना अदमियों का काम है हमारे पूर पुरद्धान मंतरी साथ मुझे दुख होता है कभी कभी है जब कि लोग यह न समझ बैठे कि मैं उनका विरोजी हूँ विरोजी नहीं हूँ लेकिन उनको खुद सनातर धर्म की परिभाशा नहीं आती है विजेश में जाकर के हिद्धु धर्म की गलत परिभाशा कर दिये और हमको सब को ये दुख हुआ कि किस स्कूल में जाके पढ़े है धर्म के बारे में बिना पढ़े हुए धर्म के बारे में बोलना गलत है पहले धर्म को जान लेना चाहिए पिर धर्म के बारे में बोलोगे तो प्रेम पहलेगा शांती पहलेगी इंसानियत सारे चारो तरब चारो दिशाओं में इंसानियत का प्रकार्श होगा और मैं तो कहता हूँ कि अगर संक्राचार जोग सब मिलकर के इस बिचार में इस्थित हो जाएं कि सनातन धर्म वो धर्म है जो इसलाम से अलग नहीं इसलाम वो धर्म है जो सनातन से अलग नहीं जो भेद पैदा होता है या राजनीती में होता है साम, डाम, दंड, भेद ये राज नीती में है धर्म में नहीं है धर्म में है एको ब्रम दुतियो नास्ती एक मिव दुतियम ब्रम ला इल्लाह इल्लाह ये धर्म कहता है ये धर्म की बात है इसलिए हम भगवान क्या राधना करते हैं उपासना करते हैं परमात्मा एक है और परमात्मा बार बार नियम नहीं बदलता कि धरती पर इनसान बदलते जा रहे हैं तो परमातमा अपना नियम बदलता चला जा रहा है ये एक बात याद रखियेगा जब सक शुरुआत हुई होगी और जब तक ये दुनिया रहेगी ईश्र का सिद्धान्त एक था एक है एक ही रहेगा मानने वाले आपस तो दोस्त वे बहुं में दोक्त बुश्ध को से रहेगा मैं जब सकरे जरुआखरेके हैं तो दोस्त जाता एक हैं राजनीति उल्ट को बढ़ात Miros हुए खास करके इतना जान ले एम धर्म वैट को उत्टाक करूँ ले सकते हैं लेकिन अगर विश्व काहित करना चाहते हैं तो धर्म क्या उशकता है और वो धर्म कुरान में असपश्ट रूप से अच्छी तरह से समझाया गया है बताया गया है हमें हिंदी की कुरान भी प्राप्त है उपलब्ध है आज अंगरे जी की भी मिल गई है सारी दुनिया में अगर इस गरंथ को पहुँचाया जाए और पहुँचाना चाहिए मैं तो मसल्मानों से एक जरूर बात कहुँगा कि आप लोग एक चीज़ का ध्यान दें आप के पलोस में किस भी भाषा को जानने वाला ब्यक्ति रहता हो जिस भी भाषा को कोशिश कीजिए कि आप इस कुरान जैसे पवित गरंथ को उसको उसकी भाषा में पहुचाये और मेरी समय सारी दुनिया में एक कुरान पहुचेगा तो सारी दुनिया में सारी दुनिया में शांती होगी सारी दुनिया में अमन होगा और सारी दुन्या में ऐसे ही इतने प्रीमियों के बीच में संक्राचाज को पहुँचने में और बोलने में कोई दिक्कत नहीं होगी संकोच नहीं होगा आप लोग भी निडर हो जाईए आप लोग भी संकोच छोड़िये हम जानते हैं कभी कभी संकोच में कभी कभी इस देश के कुछ जो फिरका परस्त लोग हैं उनकी उल्टी सीदी और जनाओं में हम लोग एक दूसरे से मिल नहीं पाते हम हाथ पसारे हुए आपके सामने खड़े हैं आए हैं हम आपको गले से लगा रहे हैं लगाते हैं दिल भी मिलाएंगे गला भी मिलाएंगे अग जरुर्वत पड़ गई तो आप लोगों के लिए दिल कटाने की और सिर कटाने के जरुद पड़ जाए तो इस्लाम की रख्षा के लिए संकराचार आपका साथ देगा क्योंकि संक्राचार जानते हैं इसलाम धोखा नहीं है संक्राचार जानते हैं इसलाम बरबादी का रास्ता नहीं है संक्राचार को पता है कि जुबेद में लिखा है वही कुरान में लिखा है इसलिए हमारा धर्म नहीं छूटेगा हमारा धर्म और आगे बढ़ेगा अगर हम मुसल्मानों को अपना सगा मानते हैं तो मुसल्मान परमात्मा का बनाया है आदमी का नहीं हिंदू जो अपने उक्षिते वो भी जान ले कि वो परमात्मा के बनाये हैं तो मुसलमानों से भेदभाव करना बंद कर दें और हमारी तरह सब से प्रेम करें दाक्टर लकनाशाब देखिए मैं अपरचित था जानता नहीं था और मैं बड़ा प्रशन हूँ कि वो समय निकाले और यहां आए उनको तो मैं धन्यवाद क्या दूँ मैं तो यह चाहूँगा कि परमात्मा उनको शक्ति दे कि हम लोगों को सब को ऐसे ही सुन्दर दिब बड़ी सभाओं में समोधित करते हुए और हम लोगों के उपर वो स्वयम करपा बनाए रखें और हम उनके साथ रहेंगे जहां भी जोतों की सदा जीवन में उनका साथ देते रहेंगे इनी शब्डों के साथ जीवन में अब जब भी याद करेंगे जब तक मेरा शरीर है हम आपकी सभाओं में आते रहेंगे ओम शानती ही शानती ही शानती शुत्रिया और आला-टाला संकर अचारिय जी को दायत फर्माए सुद्धार